रावना राजपूर समाज जिलाबार मेर के संगर्ठन चुनाव का आयुशन किया जा रहा है इसके तहट रविवार को सिंधरी और समधरी ब्लॉक अध्यक्ष के चुनाव मुख्य चुनाव अधिकारी नाराण सिंग गोगादेव सहायक चुनाव अधिकारी हरी सिंग राठोड और हरमीर सिंग परिहार और चुनाव परिवेक्षक बाबु सिंग चोहान की देखरेख में आयुशित हुए जिसमें सिंधरी ब्लॉक अध्यक्ष पद पर जगदीश सिंग परिहार और संधरी ब्लॉक अध्यक्ष पद पर छगन सिंग गोगादेव कोटडी को सर्वसम्मती से चुना गया रावना राजपू समाज के जलाध्यक्स इश्वर सिंग चोहान के निर्देश अनुसार बार्मेजिले के संगठन चुनाव के तहत रविवार को सिंद्री और संधरी के ब्लॉक अध्यक्स के चुनाव आयोजित हुए ये चुनाव मुख्य चुनाव अधिकारी नाराण सिंग गोगादेव सहयक चुनाव अधिकारी हरी सिंग राठोर और हमीर सिंग परिहार चुनाव परेविक्षक बाबु सिंग चोहान खेट सिंग चोहान उप्रदान शेयतान सिंग भाटी वर्तमान ब्लॉक अध्यक्स सवा मुखे चुनाव अधिकारी द्वारा आवेदन पत्र की जांच की गए इसके बाद सिंधरी ब्लोक समाज बंधों द्वारा जगदी सिंग परिहार को सारो सम्मती सर्ध्यक्ष बनाए गया इसी तरह सम्धरी ब्लोक अधिक्ष पद के लिए छगन सिंग गोगादेव कोटडी का आवेदन प्राप्त हुआ जिने सर्ध्यक्ष गोशित किया गया नव निर्वाचित अध्यक्ष शगन सिंग ने अपनी कारेकारणे में मूल सिंग चोहान को महामंत्री अशोक सिंग राखी को कोशा अध्यक्ष मनोनीत किया वहीं समधड़ी तैसल युवा अध्यक्ष के लिए महिपाल सिंग वागेला को सरुसम्मती से चुना गया वागेला ने अपनी कारेकारणे में दलपत सिंग भाटी को तैसल युवा महामंत्री और नरपत सिंग पवार को कोशा अध्यक्ष मनोनीत किया मुखे चुनाव अधिकारी निन्हें पद की शपाद दिलाई और प्रमान पत्र सौपा इस दोरान चुनाव अधिकारी हरी सिंग राठोर ने खिल रावना राजपूत सेवा संस्तान रास्टिय अध्यक्ष विक्रम सिंग भाटी के 24 अगस्त को रावना राजपूत समाजभवन डेल्वे स्टेशन के सामने बारमेर में आईजित बैठक की जानकारी देते हुए सबी से बैठक में अधिकाधिक संख्या में भाग लेने का अहवान किया